हम क्यों आपसे कहते हैं मालूम है जल्दी आने के लिए? ताकि हम हर एक लोग मिलकर स्तुति कर पाए, जिसे हम कॉर्पोरेट वर्शिप कहते हैं, यानी समूह प्रार्थना, लोगों के साथ मिलकर आराधना, लोगों के साथ मिलकर स्तुति। ये बहुत बहुत अद्भुत है। लेकिन जब आप व्यक्तिगत भी जब आप स्तुति करते हो परमेश्वर की कि प्रभु आप बहुत भले हैं, परमेश्वर आप बहुत अच्छे हैं, प्रभु आप करुणामय हैं, आप दयालु हैं परमेश्वर राजा, आप प्रभु बहुत अद्भुत है परमेश्वर। जब आप स्तुति करते हो और परमेश्वर के गीतों का वर्णन करते हो तो वो गीत, आपके शब्द आपके हृदय को मदद करते हैं परमेश्वर को अनुभव करने के लिए। वो गीत आपके हृदय को मदद करते हैं जो बातें परमेश्वर ने रखा है, जो बातें परमेश्वर की है, उन चीजों को अनुभव करने के लिए। ये लोग यहां पर आराधना नहीं कर रहे थे, ये लोग यहां पर भजन गा रहे थे, ये लोग यहां पर स्तुति कर रहे थे, यानी ये परमेश्वर के आश्चर्य कर्मों को डिक्लेयर कर रहे थे। आराधना यानी हम अपने आप को समर्पित करना और प्रभु को ऊंचाई पर उठाना। स्तुति यानी परमेश्वर के कार्यों को डिक्लेयर करना ललकार के साथ। वो सेनाओं का यहोवा है, वो यहूदा का सिंह है, वो जीवित परमेश्वर है, वो हमारा जिंदा परमेश्वर है। हम डिक्लेयर करते हैं। आपकी स्तुति जब आप डिक्लेयर करते हो, आपके अंदर विश्वास तैयार होता है, और वो विश्वास जो चीजें आप देख नहीं पाते हो उन चीजों को आपको देखने के लिए मदद और सहायता करता है। और इन्होंने ऐसे ही किया। जब इन्होंने प्रार्थना करना शुरू किया, कहीं तो इन्हें महसूस हुआ कि परमेश्वर ने हमारी प्रार्थना सुन ली है, अभी हमारा समय है कि वो जो बातें परमेश्वर सुन ली है उसे डिक्लेयर करने का। और जब इन्होंने स्तुति के जरिए डिक्लेयर करना चालू किया, परमेश्वर साक्षात तौर पर नीचे उतर आए और पूरा जगह जो है ना हिल गया, बेड़ियां खुल गए, लोगों के बंधन खुल गए और लोगों ने जाना कि सच में ये जीवित परमेश्वर है। वहां के जो मुख्य व्यक्ति है उन्होंने यीशु मसीह को स्वीकार किया, उन्हें बपतिस्मा लिया, उनके पर, पूरे परिवार ने बपतिस्मा लिया और वो जानने पाए कि सच में इनका परमेश्वर जीवित परमेश्वर है। आप जिस हालात में हो, जिस परिस्थिति में हो, ऐसे बहुत सारे लोग हालात और परिस्थिति में हैं। आप अकेले एकमात्र ऐसी परिस्थिति में नहीं हो। जब आप प्रार्थना और स्तुति करना चालू करोगे तो आप तो बंधन से बाहर आओगे ही, आप तो समस्या से तो बाहर आओगे ही, आपके जीवन में उत्तर तो मिलेगा ही, लेकिन साथ ही साथ जो भी लोग आपके इर्द गिर्द है, जो भी लोग वैसी परिस्थिति में, परमेश्वर उनके जीवन में भी कार्य करेगा। हम क्यों अनुभव नहीं कर पाते मालूम है? क्योंकि हम अपनी पीड़ा और अपनी समस्याओं को लेकर ही सोचते रहते हैं। उसी की वजह से बहुत सारे दुखों का और परेशानियों का हम सामना करते हैं। जब आप बीमार हैं, ज्यादा समय तक लेट कर मत रहें, क्योंकि आप लेटे लेटे आप और बीमार पड़ जाओगे। आप प्रयास करें विश्वास के साथ प्रार्थना करने के लिए, आप प्रयास करें विश्वास के साथ स्तुति करने के लिए। आप ठीक तौर पर चल नहीं पा रहे, आप, आप ठीक तौर पर कुछ चीजों पर अपने हाथ का इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, कोई प्रॉब्लम नहीं, बैठे और आंख बंद करें और प्रार्थना करना शुरू करें। जितना ज्यादा आप रिमोट देखोगे उतना ज्यादा शत्रु का, शत्रु के हाथ में आपका रिमोट रहेगा और वो अपने नियंत्रण में रखेगा। लेकिन जितना ज्यादा आप परमेश्वर के सामने रहोगे, परमेश्वर के हाथ में आपका रिमोट रहेगा और वो कभी आपको पॉज नहीं करेगा। वो हमेशा आपको आगे लेकर जाएगा, वो हमेशा आपको मार्गदर्शन करेगा, वो हमेशा आपको चलाएगा, वो हमेशा आपके जीवन में अद्भुत बातों करेगा। प्रार्थना परमेश्वर को इजाजत देती है आपके जीवन में कार्य करने के लिए। प्रार्थना आपकी उम्मीदों को प्रभु के प्रति बढ़ाती है। प्रार्थना तैयार करती है वो मार्ग को जहां पर परमेश्वर कार्य करते हैं। और जब आप प्रार्थना करने लगते हैं, जब आप स्तुति करने लगते हैं, तो आप प्रवेश करते हो जगह पर जहां पर परमेश्वर जो बातें आपके जीवन में रखा है। होने दो कि हम परमेश्वर के सामने आए अपने पुकार को लेकर, हम परमेश्वर के सामने आए अपने गीतों को लेकर कि प्रभु हम विश्वास करते हैं, हम विश्वास करते हैं, हम विश्वास करते हैं। बड़े बड़े युद्ध जो है प्रार्थना और स्तुति के द्वारा जीता है परमेश्वर के लोगों ने। उन्होंने कोई अस्त्र शस्त्र नहीं चलाया, कोई अस्त्र शस्त्र नहीं। बड़े बड़े जीत को उन्होंने हासिल किया है प्रार्थना करते हुए और भजन गाते हुए, प्रार्थना करते हुए, भजन गाते हुए। और जब तक आप अपनी स्थिति पर प्रबल नहीं होते तब तक करते रहो। पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, चौथा दिन, पांचवा दिन, एक महीना, दो महीना, छह महीना, एक साल, हार नहीं मानना है आपको, क्योंकि उत्तर यही है। परमेश्वर धीरे धीरे कर कर आपकी स्थिति और आपकी परिस्थिति में बदलाव लेकर आएगा। धीरे धीरे कर कर परमेश्वर आपके हालातों में बदलाव लेकर आएगा। धीरे धीरे परमेश्वर आपके कंडीशंस में बदलाव लेकर आएगा और आप अनुभव करोगे उन सारी बातों को, आप अनुभव करोगे परमेश्वर की अच्छी बातों को। जब आप अपने आप को समर्पण करते हैं परमेश्वर के हाथों में कि परमेश्वर मैं, मैं जानता हूं प्रभु कि आप मेरे जीवन में कार्य करने पर हैं। परमेश्वर कार्य करते हैं। लेकिन हम काफी बार क्या करते हैं मालूम है क्या? हम स्वयं से अपनी स्थिति को और अपनी परिस्थिति को सुधारने के चक्कर में होते हैं। हम स्वयं से बहुत सारी कठिन और परिश्रम हम करते हैं ताकि हम अपनी स्थितियों से बाहर आ पाए। जब आपको पता है कि आप अपनी स्थिति से बाहर नहीं आ सकते, परमेश्वर को मौका दो। और प्रार्थना परमेश्वर को मौका देती, प्रार्थना दर्शाती कि आप नम्र है, ये कहते हुए कि परमेश्वर आप कार्य करें।
जब आप स्तुति करते हैं, आप विश्वास करते हैं कि परमेश्वर आप कार्य करोगे, और आपका हृदय आपके विश्वास को तैयार करती है उन बातों को ग्रहण करने के लिए जो बातें परमेश्वर ने आपके लिए रखे हैं। आपका विश्वास परमेश्वर को मौका देती है आपके जीवन में उन बातों को लाने के लिए जो परमेश्वर रखा है। बाइबल कहता है कि हम बिना विश्वास के परमेश्वर को प्रसन्न नहीं कर सकते। जब आप प्रार्थना करते हैं और जब आप परमेश्वर के भजन को गाते हैं तो विश्वास वहां पर तैयार होता है, और वो विश्वास सारी चीजों को आकर्षित करता है जो बातें परमेश्वर ने आपके लिए रखे हैं। जो चीजों में आप परिवर्तन नहीं देख पाते हैं, उन हालातों को आपके स्तुति में लेकर आओ। बाइबल कहता है कि स्तुति के, स्तुति में परमेश्वर विराजमान होता है। जब आप अपने हालातों में, अपने परिस्थिति के बीच में रहते हुए जब आप परमेश्वर के लिए भजन गाने लगते हो, परमेश्वर उतरेगा वहां पर। आप अनुभव करोगे उन चीजों को। परमेश्वर उन सभी चीजों को जो आपके लिए कठिन जा रहा है वो आसान कर देगा।